हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल dj vlog में। मैं हूं अशरफ और दोस्तों आज के इस वीडियो में एक्सक्लूसिवली आप सभी के लेके आया हूं यहाँ पे ये बीस्ट अल्ट्रा। ये है दोस्तों बीएसएम की बीस्ट अल्ट्रा और भाई बहुत तगड़ी शार्पी होने वाली है, लेज़र प्रिज्म के साथ में आने वाली है। और काफ़ी दिनों से मैं टेस्ट कर रहा हूँ, Instagram में आप लोगों ने बहुत ही अच्छा प्यार देखने को मिला, इसलिए मुझे लेके ही आना ही पड़ी भाई इसकी वीडियो। और स्पेशली भाई ये डेडिकेटेड वीडियो मैं कर रहा हूँ, थोड़ा जल्दी में कर रहा हूँ, लेकिन पूरा टेस्ट करके ही कर रहा हूँ। और अभी ये देख लीजिए एक उस प्रकार से लगी हुई है हमारे पास, एक पेटी जो है वो यानी एक पेयर जो है वो पूरा आ चुका है, ठीक है ना। अभी ये टेस्टिंग वेस्टिंग सब कुछ चल रहा है, तो सारी डिटेल्स जो है ना वो आपको पूरी मजेदार से मिलने वाली है। अनबॉक्सिंग स्टार्ट करेंगे, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा चैनल सब्सक्राइब करें। चलते हैं वीडियो तरफ, चलिए शुरू करते हैं। अभी आप दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पे शार्पी की पैकिंग, और पैकिंग बेसिकली मैं बोलूँगा कोई कार्टून नहीं है भाई, ये ऑलरेडी कंपनी से यानी फैक्ट्री से फिटेड ही होकर आता है एक फ्लैट केस के अंदर, एक हैवी ड्यूटी फ्लैट केस के अंदर। चलिए जान लेते हैं क्या क्या हमें जो है वो बॉक्स पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको बीएसएम की ब्रांडिंग देखने को मिलाती है, light innovation super ultra prism three phase motor beam आपको देखने को मिलता है यहाँ पे। साइड की अगर मैं डिटेल्स की बात करूं तो साइड में आपको laser prism, rainbow prism, five glass gobo भी आपको देखने को मिलते हैं। स्क्रैचलेस टाइप का जो है ना, इस पे सनमाइका जो चढ़ाई गई है। स्क्रैचलेस से मेरा मतलब कि इस पे इजीली कोई भी स्क्रैचेस नहीं पड़ेंगे, ये एक अच्छी बात है। हेक्सागन डिजाइन टाइप का होता है ना, जैसे जाली होती है ना हमारे speaker की, उस टाइप का यहाँ पे डिजाइन वाला यहाँ पे जो है वो माइका चढ़ा रखी है। अब यहाँ पे फ्लैट केस में मुझे अच्छा लगा कि एक तो ये हैंडल आपको मिल ही जाता है, लेकिन इसके साथ साथ आपको एक एक्स्ट्रा हैंडल ऊपर भी देखने को मिलता है, तो इजी ऑन कैरी हो जाता है भाई। ये देख लीजिए, ये जो एल और ये एम है, ये आप देख लीजिए, ये रेड दे रखा है, रेड भी हल्का सा ब्राइट टाइप का दे रखा है, तो ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। और हैवी ड्यूटी है भाई। ऊपर व्हील स्टॉपर देखने को मिलते हैं, व्हील के लिए यहाँ पे आपको यानी एक और अगर शार्पी आप रखते हैं तो इजीली आप रख पाएंगे। दो बटर लॉक्स है, चलिए इसको फटाफट से मैं यहाँ से खोल लेता हूं। तो दोस्तों ये दोनों शार्पी हो जाती हैं, एक यहाँ पे रखी है और एक यहाँ है। क्लैम्प्स बेसिकली आपको इसके अंदर ऑलरेडी फिट देखने को मिलेंगे, अलग से मार्केट से परचेज करने की जरूरत नहीं होगी। तो ये दो क्लैम्प्स है, और क्लैम्प्स की भी क्वालिटी मैं कहूँगा भाई बहुत टॉप नॉच क्वालिटी की यहाँ पे क्लैम्प्स यूज में ले रखे हैं। और चलिए ना दोनों शार्पी को निकाल, शार्पी निकालने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले तो ये एक आपको इंस्ट्रक्शन बुक मिल जाती है। वायर कंटेंट के अंदर आपको दो तो ये मिलती है आपके एक्सएलआर टू एक्सएलआर, यहाँ पे ये दो केबल्स हो जाती हैं, और इसके साथ साथ ये पावर केबल्स भी आपको देखने को मिलेंगी, और ये इसके पावर कॉन के साथ में होती है। ये देख लीजिए, ये पावर कॉन के साथ में आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं हमारी शार्पी की फ्रंट की डिटेल। यहाँ पे आपको बीएसएम की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। अभी अगर मैं इसके लॉक्स मैकेनिज्म की बात करूं तो यहाँ पे दो लॉक मैकेनिज्म आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहला तो जो कि इसको लेफ्ट राइट मूवमेंट देता है वो यहाँ पे है, जस्ट मेरे इस साइड पे। यहाँ पे इसको मैं बाहर प्रेस करूंगा तो ये जो है वो अनलॉक हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसके ऊपर यानी अप डाउन के, तो यहाँ पे अप डाउन पे ये वाला जो है वो लॉक मैकेनिज्म काम करता है। अभी आपको यहाँ पे शार्पी के फ्रंट पे यानी ग्लास पे आप देखने को मिलेगा इसके अंदर का मैकेनिज्म कैसा है। और यहाँ पे पर्सनली मैं बोलूँगा इसके जो ग्लास की थिकनेस या इसकी जो क्वालिटी है ना ग्लास की, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम से आपको देखने को मिलती है। और इसके जो डिज़ाइन है, खास करके जो डिज़ाइन है, ये वाली पट्टी हो गई और साइड में ये वाली जो पट्टी आपको देखने को मिलती है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग से यानी अलग से इसको बना रही है। तो ये अच्छा लगा। साइड में आपको बीस्ट अल्ट्रा की जो है ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बीस्ट के साथ साथ यहाँ पे एक ये बुल भी बना रखा है, यानी रेड टाइप का बुल बना रखा है। बेसिकली शार्पी बीएसएम की जो बीस्ट है ये इंडिकेट करती है इस बुल को, और जब भी आप ये बुल देखें तो इसका मतलब समझाइए बीस्ट कैटेगरी के अंदर जो है वो शार्पी है। इसके अलावा यहाँ पे फैन वेंटिलेशन के लिए आपको इस साइड और जस्ट आपके इस साइड भी देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको अगेन बीएसएम की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। ये देख लीजिए बीएसएम के इंक्रेव्ड हुआ हुआ लेजर से और कुछ डिटेल्स है। ये बेसिकली जो पोर्शन है ये होता है लैंप चेंज करने के लिए। और बस यही है भाई, प्रीमियम क्वालिटी सा लग रहा है, मेटल प्लस प्लास्टिक दोनों का इसमें इस्तेमाल में ले रखा है। अभी अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो डिस्प्ले वाले एरिया में आपको अगेन बीएसएम की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। दो इंडिकेटर्स आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें से डीएमएक्स और एरर का इंडिकेटर आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ ये एलसीडी डिस्प्ले देखने को आपको मिल जाती है। और यहाँ पे टोटल पांच बटन का जो इस्तेमाल में ले रखा है, जिसमें से अप डाउन मेन्यू और एंटर, साथ ही साथ ये सेंटर में आपको ओके का बटन देखने को मिल जाता है। जब भी आप इसको ऑन करते हैं तो बीएसएम का यहाँ पे आपको आपको डिस्प्ले पे इंडिकेटर देखने को मिलेगा। और ये है डिस्प्ले वाला एरिया, पीछे भी मैं आपको, आपको दिखाता हूँ। ये है दोस्तों यहाँ पे बैक साइड, बैक साइड पे आपको यहाँ पे पावर कॉन देखने को मिल जाता है। इसके जस्ट बगल में आपको डीएमएक्स इन और डीएमएक्स आउट भी मिलता है। अब यहाँ पे जैसे कि हमने दिखाया ना कि वायर के अंदर भी आपको न्यूट्रिक सॉकेट्स जो है वो देखने को मिलते हैं, एक्सएलआर्स मिलते हैं। यहाँ पे भी वैसे ही क्वालिटी का इस्तेमाल में रखा है, यानी न्यूट्रिक का इस्तेमाल में रखा है। एक अच्छी बात यहाँ पे और लगी। बाकी यहाँ पे ऑन स्विच ऑफ बटन देखने को मिल जाता है। 10 एम्पियर का फ्यूज का ये सॉकेट है, आप इजीली यहाँ से जो है चेंज कर पाएंगे। साइड में वेंटिलेशन देखने को मिलते हैं। अभी इनके अंदर जो है मुझे फैन भी देखने को मिलते हैं, तो इस साइड भी एक फैन लगा है, इस साइड भी यहाँ पे फैन देखने को मुझे मिलता है। तो ये तो हो जाता है इसका बैक लुक। तो दोस्तों कैसे लगी अनबॉक्सिंग, बाकी डिटेल्स इस बीस्ट अल्ट्रा की जरूर नीचे कमेंट्स बताना। अभी तक आपको समझ में आ गया भाई ये बीस्ट अल्ट्रा क्यों है और अल्ट्रा क्यों बुला रहे हैं हम इसको, क्योंकि सारे फीचर्स यहाँ पे अल्ट्रा देखने को हमको मिलते हैं। ये अगर मैं इसके स्पेशल्स के बारे में बात कहूँ तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लैंप के बारे में। दोस्तों ये 400 वाट के साथ में आता है। हाँ, आप ये सोच रहे हैं भाई ये तो 20 आवर जितना पावरफुल लैंप इसके अंदर दे दिया गया है, और इसके साथ लो लैंप का क्वालिटी भी है ना वो टॉप नॉच क्वालिटी का दे रखा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको ब्रांड भी देखने को मिल जाएगा, कौन से ब्रांड का हमने जो है वो इस्तेमाल में ले रखा है। यही अगर मैं बात करूं इसके अंदर बाकी फीचर्स, तो कलर व्हील दोस्तों यहाँ पे तेरह प्लस एक यहाँ पे व्हाइट आपको मिल जाता है। गोबो के अंदर आपको सत्रह प्लस एक ब्लैंक गोबो देखने को मिलता है। यहाँ अगर मैं प्रिज्म इफेक्ट की बात करूं, अभी मैं आपको आउटडोर में दिखाऊंगा तब आपको समझ में आएगा कि भाई ये प्रिज्म इफेक्ट होता क्या है। और प्रिज्म इफेक्ट जब मैं इसमें यूज में ले रहा था ना इन दो शार्पी के अंदर, तो ऐसा लग रहा था कि भाई ये छह से आठ शार्पी जो है वो चल रही थी। और वाकई में शूट करते हुए एक बंदा भी मेरे पास आया कि आपने वो लाइट कौन सी लगा रखी थी जो आपको रात को चला रहे थे, और उनको लगा कि हम आठ के ये छः पीस जो है वो चला रहे थे, लेकिन जब मैंने बताया कि ये दो ही लगा रखी थी हमने, तो वो भी सोच पे पड़ गए थे कि भाई ये कैसा इफेक्ट है, ये कैसी लाइट है। और अभी आपको टेस्टिंग में आगे जो है वो मालूम चल जाएगा। बावन के जी का इसका टोटल वेट हो जाता है। चैनल की बात करूँ तो यहाँ पे सोलह चैनल पर वर्क करता है। ओवरऑल थोड़ी बहुत स्पेशल नीचे आपको डिटेल्स में मिल जाएगी, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। अभी रहती है टेस्टिंग, तो चलिए एक बार टेस्टिंग देखते हैं। टेरिस पे चलते हैं इन दोनों शार्पी को लेके और एक मजेदार सी टेस्टिंग आप देख लीजिए। दोस्तों यहाँ पे बात करें टेस्टिंग के लिए, तो टेस्टिंग के लिए हमेशा से मैं यहाँ आउटडोर में ही टेस्ट करता हूँ। और मैं कहूँगा इस साल की सबसे हाईएस्ट मतलब हाइप बनने वाली जो लाइट है ना, मतलब मार्केट में जो नाम फैलाने वाली लाइट है वो भाई बीएसएम की बीस्ट ही है। और फिर जब अल्ट्रा आ गई है तो अल्ट्रा जो है वो और यहाँ पे एक नंबर उससे बढ़ के क्वालिटी दे रही है, जो कि लेज़र प्रिज्म को लेके आती है साथ में। पीछे भी आप मेरे देख ही रहे होंगे यहाँ पे बेसिकली। और टेस्टिंग के लिए सिंपल सा वही है जैसे मैं हमेशा से करता हूँ। यहाँ पे हमने सिंपल सादा डी एम एक्स पाँच सौ बारह लेकिन बी एस एम का यहाँ पे लगाया हुआ है, बी एस एम का देख सकते हैं। वैसे ही कनेक्शन करते हैं जैसे आप शार्पी में करते हैं, मैंने भी कुछ अलग नहीं करा हुआ। और अभी रहती है टेस्टिंग, तो टेस्टिंग के लिए मैं थोड़ा दूर जाता हूं और आपको दिखाता हूं इसका बीम का क्वालिटी कैसा क्वालिटी है, इसका लेज़र लेज़र प्रिज्म और गोबो का, साथ ही साथ इसके जो कलर इफेक्ट्स हैं वो कैसे आते हैं वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी लाइट जो है आपको नहीं देखने को मिलती है। और सिंपली मैं अगर मैं अभी फ़ोन कॉल पे हूँ जो कि वहाँ अभी लाइट पे बैठे हुए हैं चलाने के लिए, मैं अभी बोलता हूँ आरिफ अभी लाइट ऊपर कर दे आ, या जला दे। हाँ अभी आपको एक आइडिया लग गया होगा कि लाइट कहाँ से आने वाली है, बीम कहाँ से आने वाली है। और ये सभी लाइट से बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस होने वाली है इस लाइट की क्वालिटी, ये आप देख लीजिए। मतलब बीम ही आपको ऐसे दिख रही होगी भाई ये क्या चीज़ है, क्या बवाल बना दिया है इस बारी। बिल्कुल ही पीछे तक ले जाए ऐसे धीरे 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 करके, और आपको पूरी बीम मतलब ऊपर से नीचे तक एक ही क्वालिटी देखने को मिलेगी। ऐसा नहीं है कि नीचे डार्कर है तो ऊपर लाइटर हो जाएगा, नहीं भाई पूरी बीम आप देख लो, बहुत ही तगड़ी बीम लग रही है। हाँ यहाँ पे रख के कलर चेंज कर दे। ये देखिए इसका रेड है, रेड पे रखियो, अभी एक मिनट रेड पे रखियो, क्योंकि अगर लाइट की आपको क्वालिटी देखनी है, क्वालिटी समझनी है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा भाई कि आप रेड कलर देखो किसी भी लाइट का, अगर वो बेहतरीन है तो इसका मतलब लाइट का जो क्वालिटी है, लाइट का जो ब्राइटनेस है वो कभी ख़राब नहीं होगा और वो अच्छी क्वालिटी की आप कह सकते हो कि हाँ अगर आपने रेड कलर चेक कर लिया तो। अब आगे कलर चेंज कर दिया रही और इसके अंदर दो चार कलर जो है ना मेरे को थोड़े से प्रीमियम से लगे। प्रीमियम से मैंने मतलब कि किसी भी मैंने शार्पी में आज तक कलर्स वो देखे ही नहीं भाई, वो बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही ये अभी पीछे वाला आरिफ कलर दिखाइए जो अभी मिक्स हुआ था, ये वाला देखिए, इसको मिक्स करिए ब्लू और इसके साथ में।
हाँ ये थोड़ा सा कलर देखिए, ये जब आप इस पर गोबो प्रिज्म स्पेस पे डालते हो तो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक देता है। आगे बढ़ा आरिफ कलर को, ये देखिए ये स्काई ब्लू हो जाता है और बड़ा ग्रीन हो जाता है, लाइटर ग्रीन, और बड़ा फटाफट बढ़ाते जाओ, ये इसका मेजेंटा मेजेंटा आ जाता है भी, और आगे बढ़ाओ, ये देखिए ये कलर मैं बोल रहा था, ये थोड़ा सा वार्म की तरफ आता है, ये वार्म आप इसको कह सकते हो। तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंट कलर है जो मैंने पिछले भी दिखाया था मिक्स के साथ में। और आगे बढ़ा Arif, okay another blue, another ये आपका हल्का सा आ, गुलाबी कलर में चले जाता है, ये भी थोड़ा सा डिफरेंट है कलर, बड़ा बड़ा आरिफ, बड़ा बड़ा, ये देखिए ये इसका पर्पल हो जाता है, और बढ़ाते जाओ, बस ये है। बाकी इसके पूरे मिक्स कलर है, मिक्स कलर एक बारी साथ में चला दे फटाफट से। ये देखिए अब इसमें मेन करके इसको वाइट करके एक बारी अब आ, कुछ रो, रोटेशंस और इसका गोबो प्रिज्म, प्रिज्म जो है बेसिकली वो दिखा, और थोड़ा सा नीचे कर दें, मेरी साइड की साइड कर, मेरी साइड की साइड, हाँ ये देखिए दोस्तों, और नीचे, और थोड़ा सा, और थोड़ा सा सीधा कर आरिफ, इधर कर, बस यहीं पे, यहीं पे। ये देखिए दोस्तों जो है इसका मेन चीज़ जो है भाई वो ये है, इसी के वजह से पूरी मतलब ये लाइट जो है ना मेन फोकस में आ रही है भाई, ये चीज़ें आपको कहीं नहीं मिलेगी। रोटेशन डाला रही है इसके अंदर।
कैसा लगा दोस्तों परफॉर्मेंस इस बीस्ट अल्ट्रा का, जरूर नीचे कमेंट्स बताना। मजा सा आ गया ना, जिनको सिर्फ दो शार्पी के अंदर तबाही मचानी है ना, क्या आपको ऐसा लगाना है कि भाई ये 6 7 8 शार्पी चलनी है, तो मैं ये शार्पी जो है वो सजेस्ट करूंगा आप सभी को, क्योंकि भाई इसका जो इफेक्ट है ना, जो प्रिज्म इफेक्ट इसके अंदर देखा है, वाकई में भाई गुड है। गुड के साथ साथ यहाँ पे लैंप, बाकी जो प्रिज्म इफेक्ट्स है मैंने बाकी लाइट्स में भी देखे हैं, लेकिन वहां पे होता क्या है कि अगर वो लैंप पावरफुल ना हो तो वो इफेक्ट जो है वो खाली खाली से यानी फीका फीका सा लगता है, लेकिन इसके साथ में ऐसा नहीं है, प्रॉपर अच्छा लैंप दे रखा है, पावर ज़्यादा है, तो इसलिए जो है वो आपको लाइट का जो पावर है, ब्राइटनेस है, वो ज़्यादा देखने को मिलेगा, रिच देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये फीचर्स या फिर ये क्वालिटी के साथ में जो बीस्ट अल्ट्रा को लॉन्च करा गया कंपनी के साथ में। और बात करते हैं अवेलेबिलिटी के लिए, तो ऑल ओवर इंडिया यहाँ पे बीएसएम के आपको काफ़ी सारे डीलर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप हमारे पास से भी परचेज कर सकते हैं। ये पीस दोनों यहाँ पे डेमो पे लग रहेंगे, कभी भी आइए विजिट करिए, आपको जो है वो डेमो भी दिया जाएगा। खास करके अगर आप शाम के टाइम पे आते हैं तो और अच्छा है, ताकि मैं आपको आउटडोर भी टेस्ट इसका दे पाऊँ। और वीडियो अगर पसंद आई हो ना तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, ज़्यादा चैनल सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ इस अच्छे वीडियो में, जब तक जय हिंद, वंदे मातरम।